हेलो दोस्तों, सभी दोस्तों को हमारा प्यार वरा नमस्कार, जैसे हैं आप सभ उमिद करते हैं, आप सभ ठीक होंगे, स्वस्त होंगे, तो दोस्तों हम भी खीक है और अच्छे है। तो दोस्तों कल हम ब्लोग नहीं बना पाए क्योंकि हमें गाउंपे मठतों ने जाना पड़ा सुबह पांच बजे चले गए थे और हमारे फॉर्म पे बैटरी भी नहीं थी तो शाम को हम घर आए थे आठ बजे इसलिए जो हम वीडियो नहीं बना पाए तो आठ हमें अभी से बना रहे हैं तो दोस्तों अभी हम चाय पी रहे थे तिर्गू की चाय तो दोस्तों हमने सचा क्यों आज आज आपको इसका पौदा दिखाए जाए जो इसका फल होता है वो भी जो है त्यार होने लग गया है अभी थोड़ा टाइम लगे का 15-20 एक दिन और लगेंगे तो जो है आदा त्यार हो गया है अलके लाल हो गये हैं तो हम आपको दिखाएंगे आज वो कैसा होता इसका पौदा और कैसे होते इसके फल तो चलेंगे अभी चाय पी लेते पहले दिखाते आपको चाय इसकी दीखिए दोस्तों इस कलर की उदीश की चाय काफी ज्यादा इधर और ऐसे दीया जाता है यहाँ पर पानी चैंबर बने हैं चैंबर से लगाए जाता है चारत प्रह कि पेरों में रहना है त्यवस्तों ह्यां सामने नीक्र अफरह तो यहां पर जो है कम अभी बाकी जो है बहुत से ईत्तरूर उस तरह पार की तरफ तो जब निकालने ज जाएंगे फिलाल आपको पौदा दिखा देते हैं किस तरह का होता है तो दोस्तों देखे हम लोग पहुच चुके हैं बैक्ग्राउंड में आपको इस नदी के आवाज आ रही होगी दोस्तों हमार पास माइक निया तो आपको क्लेर आवाज नहीं आएगी इसके लिए माफी जाते हो दोस्तों को किके दोस्तों यह वह पौदा काफी बढ़ा है उस तरब तो बहुत सार है देख सकते आप परेगे सभी जो है तुर्गू के पौदे हैं अग्रा को को देख सकते दोस्तों किस तरीके से लगे होते इसमें यह कर encryption देखे दोस्तों कि इसमें देख सकते हैं आप कांटे किस तरीके से है काफी खतरना कांटे होते हैं इसे निकालना भी काफी मुश्किल होता है तो जब निकालेंगे आपको दिखाएंगे कि देखिए इस तृद्ध बहाँ पर चल के भी दिखाते आपको अबाँ तरफ है एस दाने का पोड़ा तो हमने आपको दिखा दिया तो दोस्तो इस दाने की वारे पर थोड़ा स माँ मुली दाने नहीं है इस दाने से बहुत ही इस दाने से जो है बहुत ही दवाई बनती है जैसे कि सबसे में तो इस दाने का दवाई है कैंसर के लिए कैंसर के लिए बहुत ही फाइदे मन्त है तो दोस्तों काफी दूर दूर से आते हैं यहाँ पे लोग यह दाना निकालने के लिए तो भीचारी उन लोगों को पता नहीं होता है कैसे निकालते हैं फिर लोग दिन भर पे एक दाने निकालते हास से क्यूंकि इस पौधे पे बहुत ज़्यादा कांटा है तो ज़ाड के निकालना पड़ता है इसको तो हम आपको वीडियो पे जरूर दिखाएंगे काफी सारे लोग आते लेकर जाते हैं तो तो दोस्तों जो यह दाना इसका पहुत की जयादा रि안 करते बाते हैं तो हम लोग भी तोड़के पूर दोड़के उसकर रजं निकाल के रघते हैं और इस बाने कीछियिक को शुखाकर चाय के यह इस्तिमाल करते हैं इसका है ने कुछ नहीं करना हमने एक फानी का इस दिर्गुती का एक धकन रस डालना है फिर पीना है को बहुत यह अच्छा होता हमारे शरीर पर कोई बीमारी नहीं लगेगी तो दोस्तों पौधा तो आप लोग देखलिया है का। भी दिखाएंगे तब आप लूगों को धिखाएंगे कैसे निकाला जाता है, और किपने मुश्किल होता, इसे कांटों से भरा हुआ ये पौदा है मामूली पौदा नहीं है दोस्तों कांटों से भरा हुआ ये पौदा है तो दोस्तों जो ये दाना है जो ये दाना है दोस्तों ये मामूली दाना भी नहीं है सच पर बीमारी के लिए काफी फाइदेमंद है तो दोस्तों जो ये दाना है इसका जो डिमांड है काफी जादा होता है खास करके तो फौरण वाले जो लोग है वो इस दाने का बहुत ही जादा डिमांड करते है तो जो दोस्तो ये दाने का प्राइस है 5,000 ब्रकिलो है सुखा के दोस्तों सुखा के और्पहा यह थाल आपन्गे जायने किन अका सुखाखे पेचांगे जालिंगे बहुत इंये थियुका ज़ना हृफ्कोश यहां कि दोकस्टी जनां आख जार होती है पाइज शुरियो कि आता जांकिन足ते है overteam दोस्तों guys यह के लोग बीमार नहीं होते जादें मतलब 90% लोग तो बिमारी नहीं रहते हैं मतलब ऐसे बिमारी लगती नहीं इसको जो रस है इसका जो रस है उसको पीने से मतलब काफी अच्छा फायदा है तो काफी बुजुट लोग है जो अभी भी साम सुबे जो इसका रस लेते ठंडे पाने के साथ और चाई भी इसके छ स्वास्ते हैं चलो दूआ करती स्वास्ती रहने चाहिए तो ठीक है दोस्तों हमारा पानी बढ़ चुका है उपार चलते उपर की तरफ यह मैं लाई उखाने के लिए विदम और अपने लिए हैं और मेरी आज़ी को चाहिए किस तरीके से हम तोड़ेंगे किस निकाली जात है और अच्छे से दिखाएंगे ना आपको किस तरह से इसका रास मनाएंगे और किस तरह से इसको सुखाएंगे सब आपको दिखाएंगे तो दोस्तो आज़का जो ऐसे अपमारा वीडियो यह साइट गुल्डून है ありがとう और świat अगर चैनल नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें गान सब्सक्राइब करें अ मिलते हैं नेक्स्ट वेडियो में चा से देटेव करें लेक्रिट कर दो